दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि भारत के हथियारों को लेकर कैसे पाकिस्तान का फटता है। जब से भारत के द्वारा लॉन्ग रेंज के इंटरसेप्टर मिसाइल मतलब बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस शील्ड के अंतर्गत अलग अलग मिसाइलों का टेस्ट किया गया है, तब से पाकिस्तान का हालत खाली खराब ही नहीं है, बल्कि लगातार आए दिन Pakistan Media में भारत के इन मिसाइल डिफेंस शील्ड को लेकर बयानबाजी भी किया जा रहा है। और हाल ही में ही पाकिस्तान के एक थिंक टैंक के तरफ से एक तरीके से भारत को वार्निंग देते हुए ये कहा गया है कि भारत के ऐसे मिसाइलों के डेवलपमेंट डिस्टेबलाइजेशन का कारण बन रहा है। हालांकि दोस्तों, पाकिस्तान का इतना औकात नहीं है कि वो भारत को वार्निंग दे, लेकिन अगर इन बातों को देखा जाए तो ये वार्निंग कम बल्कि पाकिस्तान का डर ही लग रहा है। अब दोस्तों, बेसिकली ये जो थिंक टैंक है ये कोई और नहीं बल्कि पाकिस्तान स्थित इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडीज है उनके और उनके द्वारा एक रिपोर्ट जारी करते हुए भारत के बढ़ते हुए मिसाइल डिफेंस कैपेबिलिटी का जिक्र किया गया और बताया गया कि ये केवल मात्र पाकिस्तान के न्यूक्लियर डिटरेंस के लिए ही एक बहुत बड़ा कंसर्न नहीं है, बल्कि संपूर्ण रीजन के जो स्टेबिलिटी है उसके लिए भी एक बड़ा कंसर्न है। और पाकिस्तान के इस थिंक टैंक के तरफ से अपने रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि भारत के द्वारा जो phase one ballistic missile defence shield को तैयार किया गया है, उसके साथ साथ भारत अपने एस फोर हंड्रेड मिसाइल को पाकिस्तान और चाइना के साथ लगे हुए बॉर्डर रीजन में डिप्लॉय कर रहा है और इन सिस्टमों के पास करीब करीब छह सौ किलोमीटर दूर तक टारगेटों को देखने का क्षमता है, जिससे कि भारत के जो रडार है ये पाकिस्तान के डीप अंदर तक निगरानी रख सकता है। और भारत के पास जो ये नए और ताकतवर तरीन रडार है ये पाकिस्तान के कई सारे मिसाइलों को ट्रैक करके इंटरसेप्ट करने का क्षमता है, जिनमें पाकिस्तान के हतफ, गौरी और साइन जैसे मिसाइल है। जबकि इसके अलावा पाकिस्तान के इस थिंक टैंक का ये भी दावा है कि भारत के द्वारा इससे भी अधिक कैपेबल रडार और इंटरसेप्टरों का भी डेवलपमेंट किया जा रहा है, जो कि और अधिक रेंज तक टारगेटों को एंगेज करने में सक्षम होगा। वहीं पे पाकिस्तान के इस थिंक टैंक के तरफ से अपने रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि कोई भी ऐसा मिसाइल डिफेंस शील्ड नहीं है जो कि मिसाइलों के खिलाफ सौ प्रतिशत प्रोटेक्शन दे, जबकि भारत की तरफ से अपने मिसाइल डिफेंस शील्ड को लेकर दावा किया जा रहा है कि ये निन्यानवे पॉइंट आठ परसेंट तक किल रेट रखता है। और पाकिस्तान का थिंक टैंक का कहना है कि ये भारत का कॉन्फिडेंस को बढ़ा रहा है और इस तरीके से बढ़े हुए कॉन्फिडेंस किसी भी कॉन्फ्लिक्ट का कारण बन सकता है, क्योंकि इस तरीके के मिसाइल डिफेंस शील्ड से भारत को एक फॉल्स सेंस ऑफ सिक्योरिटी हासिल होगा, जो कि आने वाले समय में भारत के जो पॉस्चर है उसे और एग्रेसिव बनाएगा। खास करके इससे पाकिस्तान और भारत के बीच में एक परमाणु युद्ध हो सकता है। जबकि पाकिस्तान के इस थिंक टैंक के रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि आने वाले समय में भारत अपने डिफेंस शील्ड के साथ हाइपरसोनिक मिसाइलों को भी जोड़ेगा, जिससे कि भारत के कन्वेंशनल और परमाणु हथियारों की क्षमता बढ़ेगा। और इस थिंक टैंक के रिपोर्ट में यह भी दावा किया गया है कि भारत के जो स्पेस और मिलिट्री टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट है यही धीरे धीरे करके भारत के ऐसे मिसाइल टेक्नोलॉजी को एनहेंस कर रहा है। पाकिस्तान के थिंक टैंक के तरफ से पाकिस्तानी मिलिट्री को भी वार्न करते हुए बताया गया है कि जिस तरीके से भारत के द्वारा अपने क्षमता को बढ़ाया जा रहा है ये पाकिस्तान के लिए केवल मात्र थ्रेट ही नहीं है, बल्कि इससे भारत का पाकिस्तान के खिलाफ जो स्ट्राइक कैपेबिलिटी है वो भी एनहांस होगा और पाकिस्तान के सिक्योरिटी भी इससे कॉम्प्रोमाइज हो सकता है।
हालाँकि दोस्तों, इस थिंक टैंक के तरफ़ से अपने मिलिट्री का भी पीठ थपथपाया गया और ये कहा गया कि पाकिस्तान के पास भी भारत के ऐसे कैपेबिलिटी को काउंटर करने के लिए कई सारे स्ट्रेटेजी है, जिसके अंतर्गत सबसे पहला स्ट्रेटेजी तो पाकिस्तान अपने डिलीवरी मैकेनिज्म को एनहेंस कर रहा है ताकि एडवांस टेक्नोलॉजी के साथ भारत के मिसाइल डिफेंस सिस्टम को काउंटर किया जा सके, जबकि इसके अलावा जो अन्य स्ट्रेटेजी को अपनाया जा रहा है उनमें मोबिलिटी डिस्पर्शन से शुरू करके कैमाफ्लोज को इंक्रीज करना भी शामिल है ताकि परमाणु हथियारों के जो सर्वाइविलिटी है उसे इंक्रीज किया जा सके। हालाँकि रिपोर्ट के आखिरी हिस्से में पाकिस्तानी मिलिट्री को एक सजेशन देते हुए ये भी बताया गया है कि भारत के बढ़ते हुए क्षमता को काउंटर करने के लिए पाकिस्तान को अभी से ही तैयारी करना चाहिए और अपने कैपेबिलिटी को भी एनहेंस करना चाहिए ताकि नेशनल सिक्योरिटी को सेफगार्ड करने के साथ साथ भारत के खिलाफ आवश्यक कदम उठाया जा सके। हालाँकि दोस्तों, मुझे नहीं लगता है कि पाकिस्तान के पास फ़िलहाल इतना टेक्नोलॉजिकल क्षमता है कि वो भारत के मिसाइल डिफेंस को काउंटर करने के लिए कोई स्ट्रेटेजी अपना सके। हालाँकि यहाँ पे अगर चाइना पाकिस्तान का मदद करता है तो संभावित पाकिस्तान के पास ये कैपेबिलिटी आए, लेकिन ये भी इतना नहीं होगा कि भारत के मिसाइल डिफेंस सिस्टम को संपूर्ण रूप से हरा सके। हालाँकि ये बात भी सही है कि कोई भी मिसाइल डिफेंस सिस्टम 100 प्रतिशत एक्यूरेट नहीं होता है, पर अगर 90 से 95 परसेंट भी एक्यूरेट होता है तब भी भारत अपने आप को काफ़ी हद तक सेफगार्ड कर सकेगा। जबकि अगर पाकिस्तान कभी भी अपने परमाणु हथियारों को लेकर पहला स्ट्राइक करता है तो उसके बाद भारत के हमले से पाकिस्तान को बचाने के लिए कुछ भी नहीं है जो कि पाकिस्तान को सुरक्षित रख पाए। पर दोस्तों, पाकिस्तान जैसे गैर जिम्मेदार पूर्ण परमाणु शक्ति से अपने आप को सुरक्षित रखने के लिए भारत का ये मिसाइल डिफेंस सिस्टम अति आवश्यक था। और जब ये मिसाइल डिफेंस सिस्टम बन गया तो पाकिस्तान के ये जो आए दिन परमाणु हथियारों का धमकी था वो तो केवल न्यूट्रलाइज हुआ ही नहीं, बल्कि पाकिस्तान का पैंट गीला और पीला भी हो गया है। और इसका हर दिन जो उदाहरण है वो अलग अलग ऐसे थिंक टैंकों के रिपोर्टों के माध्यम से भी आ रहा है। अब दोस्तों, बड़े लड़ाई अगर भारत और पाकिस्तान के बीच में होता है तो ये काफ़ी बड़ा विध्वंस लाएगा, जिसके बाद शायद पाकिस्तान का नामो निशान ना रहे। लेकिन बड़े लड़ाई के अलावा भी अगर कोई छोटे मोटे झड़प को देखा जाए तो ये जो मिसाइल डिफेंस सिस्टम में इस्तेमाल होने वाले अलग अलग इंटरसेप्टर है और अलग अलग रडार है, ये पाकिस्तान को काफ़ी अधिक नुकसान देगा, क्योंकि लंबे दूरी तक देख पाने वाले जो रडार है इसके माध्यम से भारत पाकिस्तान के एयरबेसेस से उड़ने वाले लगभग हर एक एयरक्राफ्टों को उड़ान भरते ही डिटेक्ट कर लेगा, जिसके बाद पाकिस्तान के कोई भी चाल कभी भी कामयाब नहीं हो पाएगा। अब दोस्तों, एक तरफ़ जहाँ पे भारत अपने मिसाइल डिफेंस सिस्टम को तैयार कर रहा है जिससे कि पाकिस्तान का फटा पड़ा हुआ है, तो वहीं पे दूसरी तरफ़ हाल ही में ही मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड के तरफ़ से एक ऐसा क्लियरेंस दिया गया है जो कि पाकिस्तान जैसे देशों के हालत और खराब करने वाला है। दोस्तों, मैं यहाँ पे साठ हज़ार करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट 75 आई सबमरीन के टेंडर का बात कर रहा हूँ। रिपोर्ट के मुताबिक मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड के तरफ़ से इस महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट के जो क्रूशियल ट्रायल है उसे कंप्लीट कर लिया गया है। अब दोस्तों, ये जो प्रोजेक्ट 75 आई या फिर कहे तो प्रोजेक्ट 75 इंडिया है, इसके अंतर्गत इंडियन नेवी करीब करीब छह नेक्स्ट जनरेशन के डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीनों को अपने बेड़े के लिए खरीदना चाहता है और फ़िलहाल इन सबमरीनों को खरीदने को लेके इंडियन नेवी जर्मनी के टिसेनक्रुप मरीन सिस्टम और स्पेन के नेवेंशिया ग्रुप के साथ बातचीत भी कर रहा है। जबकि वहीं पे इन सबमरीनों को भारत में निर्माण करने के लिए दो कंपनियों को चुना गया है, जिनमें एक तो है मुंबई स्थित government own Mazagon dock and ship building limited, जबकि दूसरा है private sector company L और दोस्तों, ये जो मजेगांव डॉकयार्ड लिमिटेड है, ये फ़िलहाल जर्मनी के कंपनी टिसेनक्रुप मरीन सिस्टम्स के साथ और L N T company Spanish company Navantia के साथ एक ज्वाइंट वेंचर किया है, ताकि इन कंपनियों में से किसी एक कंपनी का अगर सबमरीन को नेवी के द्वारा चुना जाता है तो उन सबमरीनों का निर्माण का काम भारत में अंजाम दिया जा सके। और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि हाल ही में ही इंडियन नेवी के एक वरिष्ठ अधिकारी के तरफ़ से मजेगांव डॉकयार्ड लिमिटेड को ये इन्फॉर्मेशन दिया गया है कि उनके कंपनी फ़िलहाल ट्रायल रिक्वायरमेंट को क्वालिफाई कर चुका है। हालाँकि एल कंपनी के साथ जो ज्वाइंट वेंचर है मतलब स्पेन के नेवेंशिया ग्रुप के तरफ़ से ऑफ़र किया हुआ सबमरीनों के ट्रायल को अंजाम दिया जा रहा है और इसके बारे में अब तक ऐसा कोई जानकारी नहीं आया है। मतलब दोस्तों एटलीस्ट जर्मनी के टिसेनक्रुप मरीन सिस्टम्स के तरफ़ से जिन सबमरीनों का ऑफ़र भारत को किया गया है, उन सबमरीनों के पास इंडियन नेवी के स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट को पूरा करने का क्षमता है। और अगर नेवेंशिया ग्रुप भी इस ट्रायल को कंप्लीट कर लेता है तो नो डाउट इन दोनों सबमरीनों के बीच में प्राइस नेगोशिएशन और कई तरीके के डील के टर्म्स एंड कंडीशन को नेगोशिएट करने को लेकर घमासान होगा और उसके बाद जो एल वन बीडर है, वही इंडियन नेवी के टेंडर को जीतेगा। दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को यह भी जान के रखना चाहिए कि इंडियन नेवी के तरफ़ से प्रोजेक्ट 75 आई में कुछ महत्वपूर्ण शर्त रखा गया है, जिसके वजह से सभी कंपनी इस टेंडर में पार्टिसिपेट नहीं कर पा रहा है। नेवी के मुताबिक इस टेंडर में वही सबमरीन पार्टिसिपेट कर सकता है जो कि operational air independent propulsion system के साथ एक्टिव है और फ़िलहाल दुनिया में काफ़ी कम ऐसे सबमरीन है जो इस तरीके के इक्विपमेंटों के साथ अवेलेबल हो। और दोस्तों, ये जो एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम है, ये बेसिकली सबमरीनों को हफ़्ते भर या उससे भी अधिक समय तक पानी के नीचे रहने में मदद करता है और बार बार सबमरीनों को इन सिस्टमों के वजह से पानी के सतह के ऊपर आके बैटरीज को चार्ज करने का आवश्यकता नहीं होता है, जिससे कि सबमरीन के अंडर वाटर एंड्योरेंस भी एनहेंस होता है और सबमरीनों के स्टेल्थ फीचर भी बढ़ता है। वहीं पे दोस्तों, आप लोगों को ये भी जान के रखना चाहिए कि प्रोजेक्ट 75 आई कोई नया टेंडर नहीं है, बल्कि लंबे समय से इस टेंडर के अंतर्गत छह सबमरीनों को खरीदने को लेकर भारत के द्वारा प्रयास किया जा रहा है। एक्चुअली में सबमरीन मॉडर्नाइजेशन का ये जो प्रोजेक्ट है, ये करीब करीब साल 1999 में एक तीस साल प्रोजेक्ट के अंतर्गत शुरू किया गया था, जिसमें टोटल 24 सबमरीनों को खरीदने का बात कहा गया था। हालाँकि इन 24 सबमरीनों में 12 विदेशी सबमरीन और 12 सबमरीनों को इंडिजीनियस तरीके से बनाने का इरादा था, लेकिन इन 24 सबमरीनों के प्रोजेक्ट में केवल मात्र छह सबमरीन को ही अब तक इंडियन नेवी के बेड़े में शामिल किया जा सका है। जैसे कि फ़िलहाल कलवरी क्लास के सबमरीन या प्रोजेक्ट 75 सबमरीन कहा जाता है। तो वहीं पे प्रोजेक्ट 75 आई अगर पूरा होगा तो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि 30 साल प्रोजेक्ट का एक हिस्सा तो कंप्लीट होगा, लेकिन ये 30 साल प्रोजेक्ट को संपूर्ण रूप से कंप्लीट करने के लिए भारत को इंडिजीनियस डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीनों को भी निर्माण करना पड़ेगा। मीडिया रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि प्रोजेक्ट 76 के अंतर्गत फ़िलहाल इंडियन नेवी के लिए ऐसे सबमरीनों के डिज़ाइन का काम वॉरशिप डिज़ाइन ब्यूरो के द्वारा किया जा रहा है और संभावित जल्द ही गवर्नमेंट की तरफ़ से इसे लेकर अनुमति भी दिया जाए ताकि इस दशक के अंत से पहले मतलब तीस साल प्रोजेक्ट के तीस साल समाप्त होने से पहले एटलीस्ट सबमरीनों के निर्माण के काम को शुरू किया जा सके। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि जो प्रोजेक्ट 75 आई है, इसके ट्रायल रिक्वायरमेंट को क्या स्पेन के कंपनी की तरफ़ से ऑफ़र किया हुआ एस एट्टी प्लस क्लास के सबमरीनों के द्वारा भी कंप्लीट किया जा सकेगा या नहीं? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।